गाइस free fire के सभी यूट्यूबर्स इतने दोगले हैं ना कि जब उनको इस गेम से अच्छे खासे व्यूज आते थे और पैसे भी आते थे, तब उनके मुंह से free fire की तारीफ रुकती नहीं थी। लेकिन आज जब free fire डाउन है और उनके चैनल्स पे अच्छे खासे व्यूज नहीं आते, तो अब सभी के मुंह से सिर्फ बुराई निकल रही है, क्योंकि अब free fire की बुराई करने से उनको व्यूज जो आते हैं। लेकिन साला कोई भी यूट्यूबर ये नहीं बोलेगा कि आखिर ये गेम डाउन क्यों हुआ, क्योंकि कहीं ना कहीं हम सभी यूट्यूबर्स का free fire डाउन होने में भी हाथ था। और कोई भी साला यूट्यूबर ये नहीं बोलेगा कि अगर ये गेम डाउन हुआ है तो ये वापस ठीक कैसे होगा, क्योंकि उनको ना गेम से कोई लेना देना नहीं है। वो बस आए थे यहाँ पे पैसा कमाने और पैसा कमाकर निकल गए। और अब उनको बस इतना बोलना आता है कि free fire बकवास गेम है भाई, खत्म हो चुका है, पूरा गेम डेड हो चुका है। लेकिन मैं उन सबको बोलना चाहूंगा, अगर ये गेम डाउन हुआ है तो वापस ऊपर भी आ सकता है, लेकिन उस बारे में कोई भी यूट्यूबर बात नहीं करेगा, क्योंकि free fire के बारे में अच्छी बातें करने से इनको व्यूज नहीं आते। और इसीलिए आज मैं आपको ऐसी पांच चीजों के बारे में बताना चाहूंगा जो अगर गेम में ठीक हुई ना, मैं कसम खा रहा हूं free fire उसके बाद वापस पहले जैसा हो जाएगा। और इसीलिए आज का वीडियो मैं free fire मॉडरेटर्स के साथ भी शेयर करने वाला हूं, तो सभी भाई लोग अपने ओपिनियंस कमेंट्स में जरूर देना और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज भाई लोग आज कर देना।
The dust and clear my throat.
पहले बात करते हैं फिफ्थ नंबर पे जो हमारा रीजन आता है कि free fire बोरिंग अब क्यों लगता है। आप सबने ये चीज नोटिस किया होगा कि अभी के टाइम में जब आप free fire खेलते हो, आप एक दो गेम ही खेलते हो और उसके बाद आप बोर हो जाते हो। और ये चीज मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि अभी के टाइम में ऑलमोस्ट सबके साथ होता है। लेकिन पहले के टाइम हम अगर दस दस घंटा भी गेम खेलते थे तो बोर क्यों नहीं होते थे? क्या आपने कभी ये चीज सोचा है? और इसका आंसर सिर्फ इतना है कि उस टाइम पे जिन दोस्तों के साथ आपको गेम खेलने में मजा आता था ना, वो दोस्त अब गेम नहीं खेलते। आप अगर याद करोगे ना, आप पहले किन दोस्तों के साथ खेलते थे वो आज ये गेम नहीं खेलते होगे, क्योंकि 80% से भी ज्यादा पुराने प्लेयर्स ने गेम छोड़ दिया है। और इसकी गलती पूरी पूरी free fire की है, क्योंकि free fire कहीं ना कहीं पुराने प्लेयर्स के बारे में ज्यादा नहीं सोचता है। उनको बस इस चीज पे फोकस है कि नए प्लेयर्स गेम में कैसे आएंगे। लेकिन अगर आपके पुराने प्लेयर्स ही गेम छोड़ देंगे तो चलेगा कैसे? और ये गलती ऑलमोस्ट हर कोई गेम करता है। और free fire ने जो इसमें पहली गलती की वो यही की कि पुराने बंडल्स वापस लाए। अब गेम वालों के लिए बंडल वापस लाना होता है पैसा कमाना, लेकिन पुराने प्लेयर्स के लिए वो बंडल्स एक इमोशन होते हैं और कहीं ना कहीं उसी रेयर इमोशन के लिए वो लोग हर रोज इस गेम को खेलते थे। और अब जब आपने सारे रेयर बंडल्स वापस लाए तो पुराने प्लेयर का पुराने होने का फायदा क्या आया? कुछ भी नहीं। और इसीलिए करोड़ों ऐसे पुराने प्लेयर्स हैं जिन्होंने गेम छोड़ दिया। और मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूं, इस पे मैंने आज पूरा रिसर्च किया है। मैंने आज अपने पुराने पांच साल पहले दोस्तों से पूछा कि उन्होंने free fire क्यों छोड़ा था, और सबका आंसर ऑलमोस्ट यही था कि बंडल्स वापस लाने के बाद उनको गेम में मजा नहीं आता था। और बाकियों ने पता है क्या बोला, free fire अब हमारे डिवाइस में अच्छे से नहीं चलता है। मतलब free fire ने गेम को अच्छा करने में ऐसी ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें लाई, जिसकी वजह से गेम का साइज़ बढ़ गया और अब वो पुराने डिवाइसेस में अच्छे से नहीं चलता है। और ये आप में से भी बहुत सारों के साथ होता होगा, क्योंकि मैं जानता हूँ ज़्यादातर free fire players as में छोटे हैं और उनके पास अपना मोबाइल नहीं है तो वो पेरेंट्स का मोबाइल लेते हैं। और आप तो जानते होंगे ज़्यादातर हमारे पेरेंट्स के मोबाइल अच्छे नहीं होते क्योंकि वो लोग नॉर्मल फ़ोन चलाते हैं और उस पर अब free fire अच्छे से नहीं चलता है। और इसीलिए मैंने बोला free fire नए प्लेयर्स को अट्रैक्ट करने में इतना बिज़ी है कि वो भूल गया कि उसकी ज़्यादातर ऑडियंस छोटे मोबाइल पे ही खेलती थी। अब इसका सोल्यूशन सिर्फ़ इतना है कि free fire को अब इलाइट पासेस वापस नहीं लाने चाहिए, क्योंकि उससे और पुराने प्लेयर्स गेम छोड़ देंगे। और free fire को गेम को ऑप्टिमाइज करना चाहिए ताकि वो छोटे मोबाइल में भी अच्छे से चले। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर पे जो हमारा रीजन आता है कि ओल्ड free fire रिटर्न। आपने हर जगह हर किसी यूट्यूबर के मुँह से, हर किसी प्लेयर के मुँह से ये तो सुना ही होगा कि ओल्ड free fire वापस आना चाहिए। लेकिन ओल्ड free fire होता क्या है भाई? क्योंकि गेम प्ले के मामले में गेम अभी भी पहले जैसा ही है। इवन पहले गेम इतना स्मूथ नहीं था, इतना फास्ट नहीं था, लेकिन अब ज़्यादा स्मूथ और फास्ट है। तो ये ओल्ड free fire रिटर्न का मतलब क्या है, मैं समझाऊं? इसका मतलब है पहले के टाइम में गेम बहुत ही सीरियस था और इसीलिए मज़ा आता था खेलने में। लेकिन अभी के टाइम में free fire ज़्यादा एंटरटेनमेंट बन गया और सीरियसनेस खत्म हो चुकी है। और ये सीरियसनेस खत्म तब से हुई जब से free fire में नया रैंक सिस्टम आया है, जिसमें आज आप दो घंटे में हीरोइक पहुँचते हो, आपको 50 50 70 70 प्लस होता है और इससे हीरोइक ग्रैंड मास्टर इन सब चीज़ों की इज़्ज़त खत्म हो चुकी है। और पहले के टाइम में हीरोइक की इतनी ज़्यादा इज़्ज़त थी ना, और इसीलिए दिन रात लोग खेलते थे, लेकिन अब रैंक खेलने का कोई मतलब नहीं है। गेम में अगर आप अब मरते भी हो तो आपके पास रिवाइवल सिस्टम है, आप वापस आ जाओगे। और इसीलिए अब आप पहले की तरह सीरियस नहीं खेलते हो, क्योंकि आपको पता है आप अगर मर भी जाओगे आपका टीममेट आपको रिवाइव कर देगा। ये बात आखिर free fire कब समझेगा कि ये गेम सीरियसनेस की वजह से फ़ेमस हुआ था, ना कि एंटरटेनमेंट की वजह से। दूसरी बात, अभी के टाइम में free fire फुल मैप से ज़्यादा क्लैश स्क्वाड पे फोकस करता है, लेकिन उसी क्लैश स्क्वाड की वजह से कहीं ना कहीं प्लेयर्स दो जगह डिवाइड हो गए। मतलब आधे प्लेयर्स अब सीएस में रैंक पुश करते हैं और आधे अब फुल मैप में, और इस चीज़ की वजह से भी फुल मैप रैंक पुश का वैल्यू नहीं है, और उसी फुल मैप रैंक पुश की वजह से ये गेम फ़ेमस हुआ था। और जब ये गेम अपने टॉप पे था ना, तब क्लैश स्क्वाड में रैंक मोड नहीं था। सारे लोग क्लैश स्क्वाड को फन के लिए खेलते थे और रैंक पुश फुल मैप में करते थे। और इसका सोल्यूशन सिर्फ़ इतना है कि free fire को फुल मैप के रैंक मोड पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए और जितना हो सके फुल मैप के रैंक सिस्टम को मुश्किल बनाया जाए, ताकि पहले की तरह बरमूडा में युद्ध हो, ना कि आज के जैसा मज़ाक वाला रैंक पुश। और जो ये रिवाइवल सिस्टम है गेम है, इसको कहीं ना कहीं हटाना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे को ऐसा लगता है कि इससे फुल मैप का रैंक पुश एकदम मज़ाक बन चुका है। आपका इस बारे में क्या कहना है मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बोलना। अब बात करते हैं थर्ड नंबर पे जो हमारा रीजन आता है कि 2021 के बाद गेम डाउन क्यों हुआ। आप सब ये चीज़ जानते होंगे कि 2020 के एंडिंग तक free fire बहुत ही ज़्यादा टॉप पे था, लेकिन 2021 के बाद आखिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से free fire डाउन हुआ? इसका ये रीजन है कि 2019, 20 और 21 में बहुत ही ज्यादा कोविड था, जिसकी वजह से कोई भी स्कूल नहीं जाता था और सारे बच्चे ऑनलाइन क्लासेस देते थे। मतलब सभी बच्चों के पास घर बैठ के मोबाइल था भाई, और इसीलिए सभी स्टूडेंट्स बहुत ही ज्यादा गेम खेलते थे और तभी जाकर पूरे वर्ल्ड में गेमिंग कम्युनिटी टॉप पे आ गई थी। लेकिन 2021 के बाद कोविड खत्म होने लग गया, सारे स्टूडेंट्स स्कूल जाने लग गए और गेम का ट्रेंड वापस खत्म हो गया। और तभी साला हम सभी यूट्यूबर्स बोलते कि आप ज्यादा व्यूज नहीं आते क्योंकि भाई कोविड में सब लोग वेले थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, सब लोग अपने काम धंधे में और पढ़ाई लिखाई में बिजी है। तो ये चीज सभी प्लेयर्स और यूट्यूबर्स को समझना चाहिए। और दूसरा जो रीजन है वो मैं सबके सामने सच बोलूंगा, 2021 से free fire top up events, evo gun skins, evo bundles, इन्हीं सारे डायमंड इवेंट्स पे ज्यादा फोकस करने लग गया और गेम प्ले पे कम ध्यान देने लग गया। तभी जाकर अभी के टाइम में हालत ऐसी है कि पिछले दो सालों से फेक डैमेज तक ठीक नहीं हो रहा है। और दूसरा वो ग्लिच है जिसमें एनिमी कवर में होता है, वो आपको मार रहा होता है लेकिन आपको दिखता भी नहीं है, वो भी पिछले एक साल से ठीक भी नहीं हो रहा है। अब इसका सोल्यूशन सिर्फ इतना है कि पहली बात हमको समझनी चाहिए कि कोविड में जितना गेम पीक पे था ना उतना दोबारा कभी नहीं होगा, क्योंकि अभी के टाइम में सभी लोग अपनी लाइफ में बिजी है। और दूसरी चीज, free fire को बंडल से ज्यादा गेम पे ध्यान देना चाहिए, जो अब वो कर भी रहा है, क्योंकि अभी के टाइम में आपने देखा होगा रैंक मोड वगैरह में बहुत इंप्रूवमेंट आ रही है और धीरे धीरे गेम वापस ठीक हो रहा है। अब बात करते हैं सेकंड नंबर पे जो हमारा रीजन आता है कि e sports has no future in India. आप सब ये चीज जानते होंगे कि हर कोई बंदा free fire मजे के लिए नहीं खेलता और ऐसे लाखों करोड़ों प्लेयर्स है जो free fire serious होके खेलते, क्योंकि वो लोग गेम में कुछ करना चाहते हैं और इनमें से आधे बंदे यूट्यूबर्स बनते और आधे ई स्पोर्ट्स में आते। अब यूट्यूबर्स को तो पैसे आ जाते, लेकिन अगर आप दिन रात ई स्पोर्ट्स के लिए गेम खेलो और आपको बदले में कुछ फायदा नहीं होगा तो आप गेम खेलोगे क्यों? और सेम हालत है ई स्पोर्ट्स की अभी इंडिया में। और ये पनौती शुरू पता है कब से हुई? जब हमारी इंडिया की दो e sport team world cup के लिए क्वालिफाई हुई थी और तब कोविड शुरू हुआ था और फिर वो लोग वर्ल्ड कप के लिए नहीं खेल पाए थे। फिर एक दो साल प्रैक्टिस करने के बाद free fire e sport team तैयार थी और तभी गवर्नमेंट ने बीजीएमआई और free fire को बैन कर दिया और सारे ई स्पोर्ट टूर्नामेंट्स इंडिया में रुक गए। और इसीलिए अभी के टाइम में सारे free fire और बीजीएमआई प्लेयर्स का एक कहना है कि इंडिया में ई स्पोर्ट्स का फ्यूचर नहीं है और इसीलिए लाखों free fire e sport player demotivate हो गए और उन्होंने गेम खेलना कम कर दिया। अब इसका सोल्यूशन सिर्फ इतना है कि हम लोग बस दुआ कर सकते हैं कि free fire इंडिया में जल्दी अनबैन हो जाए। और दूसरा सोल्यूशन ये है कि free fire मैक्स इंडिया में चल रहा है तो free fire खुद भी बड़े बड़े टूर्नामेंट्स ऑर्गेनाइज कर सकता है। मैं जानता हूं कि इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि सीधी सी बात है free fire का मेन एप्लीकेशन बैन है और इंडिया से अभी ज्यादा प्रॉफिट हो भी नहीं रहा है, लेकिन फिर भी गरेना अगर चाहे तो इंडिया में बड़े बड़े टूर्नामेंट्स खुद ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और इससे सारे e sport player free fire में वापस आ जाएंगे और फिर से इंडिया में कॉम्पिटेटिव गेम शुरू हो जाएगा। आप लोगों का इस बात पे क्या ओपिनियन है मेरे को कमेंट्स में जरूर बोलना। अब फर्स्ट नंबर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो सबसे बड़े रीजंस है, जिसमें से पहला है कि PC ban destroyed Free Fire. आप सब ये चीज जानते होंगे कि free fire को सबसे ज्यादा फेमस करने वाले यूट्यूबर्स ही थे, जिनमें से वर्ल्ड के सभी बड़े यूट्यूबर्स पीसी पे ही खेलते हैं। लेकिन पिछले एक साल से free fire ने पीसी गेम प्ले बैन कर दिया है, जिसकी वजह से वो सारे बड़े यूट्यूबर्स पहले की तरह फुल मैप कंटेंट नहीं बना पाते और इस चीज की वजह से कहीं ना कहीं यूट्यूब पे free fire content down हो गया है और अब यूट्यूब से नई ऑडियंस नहीं आ रही है, जिसकी वजह से नए गेमर्स तक free fire पहुंचता भी नहीं है। आप लोग को भी ये चीज पता होगा, जब पीसी बैन नहीं था तब यूट्यूब पे सभी बड़े यूट्यूबर्स लाइव करते थे और कितना मजा आता था ना अच्छा कंटेंट देखने में। अब आप लोग बोलोगे BIN ZAID भाई फिर पीसी बैन क्यों किया? क्योंकि भाई लोग कुछ हैक और पैनल पीसी में ऐसे हैं जो उस टाइम पे डिटेक्ट नहीं होते थे, लेकिन अभी के टाइम में free fire को सारे पैनल और हैक डिटेक्ट हो जाते हैं। तो अब मेरे हिसाब से free fire को पीसी अनबैन कर लेना चाहिए। अब जो लास्ट रीजन आता है वो है drag and one tap made Free Fire boring. अब आप लोग ये सुनकर ये चीज जरूर बोलोगे, ए BIN ZAID भाई ड्रैग और वन टैप में तो मजा आता है, तो ऐसा क्यों बोल रहे हो इसकी वजह से free fire बोरिंग हुआ? देखो भाई लोग, पहले के टाइम में ड्रैग और वन टैप जैसी कोई भी चीज free fire में नहीं थी और पहले के टाइम में हम लोग स्ट्रेटेजी से दिमाग लगा के एकदम एनिमीज को मारते थे और इतना ज्यादा दिमाग से खेलना पड़ता था, एकदम ट्रिक्स वगैरह करके तब जाकर हम लोग एनिमीज को मार पाते थे। लेकिन अभी के टाइम में free fire का मतलब पता है क्या है? बस ड्रैग और वन टैप, और इसके अलावा गेम में कुछ भी नहीं है। और अभी तो इतना इजी हो गया है ना ड्रैग और वन टैप मारना कि कोई भी प्लेयर आराम से मारता है। मतलब कसम से ना वन टैप और ड्रैग अपने आप ही लगता है। और ये पूरे वर्ल्ड का इकलौता गेम है जहां पे फायर बटन को ऊपर खींचने से हेडशॉट लगता है। मतलब अगर आप असल में सोचोगे तो ये कौन सी बात है भाई, ना एम करो क्योंकि ऑलरेडी डिफॉल्ट एम है, फिर बस फायर बटन को ऊपर करो और हेडशॉट लग गया। और इस चीज की वजह से एकदम ना स्ट्रेटजी टेक्निक free fire से खत्म हो चुका है और तभी आज हमें free fire बहुत बोरिंग लगता है, क्योंकि हम लोग दिन रात गेम में बस एक ही चीज करते हैं, फायर बटन को ऊपर नीचे। ये बात शायद नए प्लेयर्स को समझ नहीं आएगी क्योंकि उन्होंने जब से गेम खेला होगा तब से वन टैप और ड्रैग गेम में ही होगा। लेकिन जो पुराने प्लेयर्स है उनको पता है जंप शॉट मार के टेक्निक से स्ट्रेटेजी से गेम खेलने में कितना मजा आता था। अब इसका सोल्यूशन सिर्फ इतना है कि free fire को ड्रैग और वन टैप को इतना ज्यादा मुश्किल बनाना चाहिए कि इतना आसानी से हेडशॉट ना लगे, ताकि थोड़ा पुराना free fire का फील वापस आए। और वही चीज प्लेयर्स बार बार बोल रहे कि पुराना free fire वापस लाओ जो मुश्किल था खेलना, आज का free fire नहीं जिसमें बस ड्रैग मारने पे आप free fire के प्रो माने जाते हो। मैं कसम से बोल रहा हूं ना, मेरे को अभी के टाइम में free fire में लगता है जैसे ड्रैग और वन टैप के बगैर कुछ भी नहीं है गेम में। आप सबका ओपिनियन क्या है इस बारे में मेरे को कमेंट्स में जरूर बोलना। और यही था इस आज के वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो पे, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all.